हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग बच्चों, स्वागत है आप सभी का बच्चों उत्कर्ष के यूट्यूब चैनल पर। आज हम लेके आए बच्चों आपके नया टॉपिक, अगला टॉपिक जिसे हम बोलते हैं रे ऑप्टिक्स। अब देखिए रे ऑप्टिक्स के बच्चों दो पार्ट लेके आए आपके लिए, क्योंकि आप जानते हैं रे ऑप्टिक्स एक बहुत बड़ा टॉपिक है, है ना, और आपके नीट के लिए, नीट के पर्सपेक्टिव से भी काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एक सवाल, दो सवाल, तीन सवाल तक इसमें आ सकते हैं, इसलिए आप तैयार रहें। दो पार्ट्स में लेके आए हैं आज, इसका फर्स्ट पार्ट है, फर्स्ट पोर्शन है, कल सेकंड पार्ट है, ठीक है ना। दो पार्ट्स में लेके आए इसको, तो देखिए दो पार्ट्स में, इसलिए आपको सारे क्वेश्चन जितने बताए जा रहे हैं सारे के सारे ट्राई करने हैं। इसमें रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, है ना, अपवर्तन, परावर्तन, सब कुछ लेके आए। बट आज वाले सेशन में जो है मैक्सिमम सवाल जो है रिफ्लेक्शन के हैं या फिर हमारे, है ना, परावर्तन के हैं, ठीक है, और कुछ कुछ अपवर्तन के भी हैं, कुछ लेंस के भी हैं, बट मैक्सिमम सवाल हम कल और लेके आएंगे, कल वाले सेशन में। और तो दो पार्ट्स में डिवाइड किया बच्चों, है ना, तो फटाफट से कनेक्ट हो जाइए, फटाफट जुड़ जाइए, क्योंकि हमें शुरू करना है इस टॉपिक को, और सारे क्वेश्चन आपको ही ट्राई कर रहे हैं, सारे बेहतरीन क्वेश्चन है, सारे बेस्ट क्वेश्चन है। चलिए शुरुआत करते हैं पहले सवाल से। देखो पहला सवाल क्या है, <clears throat> चित्र बना के दे रखा है बच्चों आपको, यहां पे डायग्राम बना के दिया हुआ है। डायग्राम देखिए ऐसे आ रहा है, फिर ऐसे गया है, फिर ऐसे गया है, ठीक है। डायग्राम यहां बना के दिया है क्लियरली, और पूछा है आपसे बताइए कौन सा ऑप्शन सही है। पहले सवाल पढ़ना बहुत जरूरी है। सवाल पढ़ते हैं। प्रकाशीकरण माध्यम ए से माध्यम टू में माध्यम थ्री तक गमन करती है, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, ठीक है। N1, N2, N3 के तीन अपवर्तनांक सूचकांकों के बारे में क्या निष्कर्ष निकाला जा सकता है, ये क्वेश्चन है। मतलब आपसे पूछा है कि भैया N1, N2, N3 में क्या संबंध होगा, relation between N1, N2 and N3, that's the question. अब इस क्वेश्चन का आंसर निकालना बच्चों, उसके लिए आपको हल्का सोचना पड़ेगा, ठीक है। वैसे तो आप जानते हैं जब भी हमारी कोई रे है, मान लीजिए जा रही है रेयरर से डेंसर, या हमारा विरल से सघन में जा रही है, पता होगा ये आपको। देखिए रेयरर से डेंसर में जाएगी, विरल सघन में, तो नॉर्मल की तरफ हो जाएगी, है ना, और डेंसर से रेयरर में जाएगी तो क्या हो जाएगा, दूर हो जाएगी। सघन से विरल जाएगी तो दूर जाएगी, अभिलंब से, पता होगा आपको। दिमाग लगाइए हल्का सा, दिमाग लगाइए हल्का सा और बताइए क्या ऑप्शन आ सकता है। तो देखिए मुझे दिख रहा है यहां से आया पास आ गई, यहां से आया पास आ गई, मतलब क्या है, यह है विरल से सघन में जा रही है, मतलब ये कहीं ना कहीं इन दोनों माध्यम में N2 का मान जो है बड़ा है, दिख रहा है साफ साफ। तो ये बोल सकता हूं बच्चों में N2 का जो मान होगा वो N1 से बड़ा होगा, क्योंकि विरल से सघन में जाएगी तभी पास जाएगी, ये दिख रहा होगा आपको, है ना। अब फिर आगे देखिए, फिर यहां गई, यहां से दूर चली गई बच्चों, मतलब क्या है, सघन से विरल में। अब आप खुद देखिए यहां पे सघन से जब विरल जाएगी तो दूर जाएगी, तो मतलब सघन से विरल में मतलब क्या है, दूर जाएगी। तो ये भी मुझे दिख रहा है साफ साफ कि N2 का मान N3 से ज्यादा है, तो हम जानते हैं N2 का मान क्या होगा, N3 से ज्यादा होगा।
ये बात सोचिए आप पहले तो, N2 का मान ज्यादा होगा N3 से, मतलब N2 यहां सब में सघन है, ये बात तो बिल्कुल सही है, बट ये नहीं पता मुझे कि N1 और N3 में क्या संबंध है। अब ऑप्शन देखते हैं, देखिए सबसे अधिक N2, तो ये तो वैसे ही गलत हो गए दोनों, ए और बी वैसे ही गलत। थ्री और फोर में देखिए आप, अब देखो थ्री और फोर में देखो यहां पे कुछ मिसप्रिंटिंग है, बट कोई बात नहीं, N2 फिर N3 फिर N1, तो ये संभावना दिख रही है, यहां कुछ मिसप्रिंटिंग है, तो हमारे हिसाब से अभी आंसर सी आना चाहिए इसके रेस्पेक्ट में, क्योंकि यहां पे पता नहीं क्या कुछ मिसप्रिंटिंग हो, I don't know that. तो अभी के हिसाब से थ्री आंसर है, ठीक है, जो क्वेश्चन में जैसे बना के दिया है उसके हिसाब से। अब क्या पता है इसने N2 यहां लिखा हो, कुछ पता नहीं, I don't know that. तो थर्ड आंसर अभी के हिसाब से, क्योंकि मुझे नहीं पता यहाँ पे एंगल वैंगल कुछ दिया नहीं है, मुझे नहीं पता कि फर्स्ट मीडियम सेकंड मीडियम में क्या होगा, उसके बारे में हम ज्यादा कुछ क्लियर नहीं कर सकते। तो ज्यादा बेटर ऑप्शन थर्ड है, सब लोगों को सही है, बहुत ही शानदार। अगला सवाल आपके सामने ला रहे हैं बच्चों, अगला सवाल, ये सवाल भी बहुत शानदार सवाल है, ये क्वेश्चन भी बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। पढ़ते हैं सवाल को। सवाल देखिए, light from a denser, Hindi में पढ़ते हैं, सघन माध्यम एक से प्रकाश विरल माध्यम दो में जाता है, ठीक है, दो में जाता है बच्चों, बोल रखा है आपतन कोण थीटा होता है तो आज आंशिक रूप से परावर्तित है ना और अपवर्तित किरणें परस्पर लंबवत होती हैं, ठीक है, बोल रखा है आपको। क्रांतिक कोण होगा, मतलब आपसे पूछा है यहां पे क्रिटिकल एंगल पूछा है बच्चों, है ना, बिल्कुल क्रिटिकल एंगल की बात की है बच्चों, यहां पे क्लियरली बोल रखा है क्रिटिकल एंगल पूछ रहा है आपसे। चलिए अब बताइए क्रिटिकल एंगल की वैल्यू निकालना हमें पता है, फॉर्मूला, फॉर्मूला आप जानते हैं, बनाता हूं मैं आपके सामने। ये देखिए यहां से रे आ रही है इस प्रकार से, रे आई है इस प्रकार से, ठीक है, और ये एंगल दे रखा है, ये दे रखा है थीटा, ये पढ़ लीजिए सवाल को। यहां बच्चों एक तो होगी हमारी इस प्रकार से, ये जाएगी आपका आर में, और दूसरी जाएगी आंशिक रूप से। ये देखिए अगर ऐसे चित्र की बात करें, ये पढ़ा हुआ है कहां आपने, मैलस का नियम, ब्रूस्टर का नियम, अगर याद हो आपको वेव ऑप्टिक्स में, तरंग प्रकाशिकी में ऐसा कुछ होता है। उसने ये बोला ये 90 डिग्री एंगल है, ये बोला है, तो देखो ये थीटा तो ये भी थीटा, क्योंकि हमें पता है परावर्तन है, दोनों थीटा हो जाएंगे नहीं हो जाएंगे, ये आपको पता है, दोनों हो जाएंगे थीटा बच्चों, ये आपको पता है। इसका मान ले लो म्यू वन ले लो इसका मान, इसका ले लो म्यू टू, ठीक है। अब ये थीटा और ये 90 डिग्री है, तो हम बोल सकते हैं बच्चों थीटा प्लस are का मान 90 डिग्री होगा कि नहीं होगा, देख लीजिए। अगर ये 90 डिग्री है, पूरा 180 होता है। अरे यार ये देखो इतना 90 डिग्री है, सब सवाल पढ़िए, साफ लिखा हुआ है कि जो हमारी परावर्तित किरण है और जो हमारी अपवर्तित किरण है, दोनों के बीच में 90 डिग्री कोण है, तो ये 90 है तो ये दोनों का जोड़ वो भी 90 होगा। ये पूरे का पूरे का कोण कितना हो जाएगा 180। ये तो बहुत आसान चीज है। अच्छा सर ये ठीक है, अब क्या करें सर, तो लगाते हैं स्नेल का नियम, लगाइए म्यू वन साइन आई है ना, आई कितना है थीटा बराबर म्यू टू साइन are.
आर तो आर है सर, ये रहा आर, और आर का मान कितना हो जाएगा यहां से, हो जाएगा 90 माइनस थीटा। Are का मान हो जाएगा 90 माइनस थीटा। देखिए आप इस, इस इक्वेशन से, देखिए समीकरण से, तो आर का मान हो जाएगा 90 माइनस थीटा। अब आप खुद देखिए, ये हो गया बच्चों म्यू वन, ये हो गया साइन थीटा, और यहां हो गया म्यू टू, और ये हो गया साइन 90 माइनस थीटा, और ये हो जाएगा कॉस थीटा, तो कॉस थीटा हो जाएगा आपका। देखिए mu one upon mu two का जो मान निकल के आएगा वो निकल के आएगा आपका कॉट थीटा, देख लीजिए, है ना, mu one upon mu two. अब बोलो सर ये क्यों निकाल रहे हो mu one upon mu two, अरे म्यू रिलेटिव याद करिए, इसे बोलते हैं म्यू रिलेटिव, ठीक है। चलिए आगे बताता हूं मैं आपको कैसे करते हैं। अब देखिए साइन आईसी का फॉर्मूला जो होता है आपको पता होगा वन अपॉन म्यू रिलेटिव, ये होता है साइन आईसी का फॉर्मूला, है ना। देखिए साइन आईसी का फॉर्मूला होता है ये हमारा, तो साइन आईसी का जो मान बनेगा बच्चों वो आ जाएगा आपका वन अपॉन म्यू रिलेटिव, और म्यू रिलेटिव कितना है ये देखो कॉट, तो ये बनेगा वन अपॉन कॉट, और वन अपॉन कॉट क्या होता है, टैन होता है, तो आईसी का मान क्या हो जाएगा बच्चों, साइन इनवर्स, साइन इनवर्स क्या बनेगा आपका टैन थीटा। बस इतना समझना था आपको, ये आपका आंसर है, साइन इनवर्स टैन थीटा ये आपका आंसर है। तो sine inverse tan theta is the answer, second option हमारा उत्तर हो जाएगा बी, है ना। ऐसे करते हैं। तो कहने का मतलब बच्चों यहां पे बस क्या है, आपको पूरा प्रोसेस फॉलो करना है। एक फायदा और था, जिन लोगों को ब्रूस्टर एंगल के बारे में पता था सीधा कर सकते हैं। ब्रूस्टर एंगल आपको पता होगा, ठीक है, उसका मान होता है टैन थीटा बराबर म्यू। जो ब्रूस्टर कोण होता है उसका फॉर्मूला होता है टैन थीटा बराबर म्यू, उससे भी कर सकते हो आप, उससे कर सकते हो फटाफट से, बिल्कुल, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल और शानदार सवाल पढ़िए, शानदार सवाल है। यह देखिए सवाल दे रखा है, 10 सेंटीमीटर फोकस दूरी के एक पतले समतोलो समतलोत्तल लेंस को काटकर अलग किया जाता है और उसके बीच दे रखा है अपवर्तनांक दे रखा है आपको 3, है ना, का एक पदार्थ भरा जाता है। साफ बोल दिया बच्चों आपको, है ना। चलिए संयोजन की फोकस दूरी क्या होगी, क्या पूछा है आपसे, संयोजन की फोकस दूरी आपसे पूछी है, इतनी सी बात है। अब दिक्कत ये है कि जो हमारे पास ये वाला है इसका आर नहीं पता आपको, तो आर निकालना पड़ेगा पहले। ये आर आपको नहीं पता, ये आर निकालने पड़ेंगे आपको। तो फॉर्मूला पता होगा ना, आर निकल जाएगा। तो फॉर्मूला होता है बच्चों वन अपॉन एफ बराबर, ठीक है, तो वन अपॉन एफ दे रखा है दस आपको, दे रखा है दस, है ना, mu two upon mu one, mu two दे रखा है three by two minus one, one upon R plus one upon R, ये तो आप जानते ही हैं इस तरह से, ठीक है। इससे आर निकाल लीजिए फटाफट से, ठीक है ना। तो यहां बनेगा वन अपॉन टेन बराबर बनेगा वन अपॉन टू और ये बनेगा टू अपॉन are, तो यहां से आर का मान दस आ जाएगा, ठीक है। ये पूछा नहीं है, बस निकाल लेते हैं, आर का मान दस आ गया। अब मैं इसको ड्रॉ कर रहा हूं अलग से और समझाता हूं आपको कैसे बनेगा, ठीक है। तो यहां पे बच्चों क्या है, तीन लेंसेज का कॉम्बिनेशन है। पहला लेंस, ठीक है, अगर इसको बनाया जाए सही से तो देखिए पहला हमारा ये वाला लेंस है, फिर ऐसा है, फिर ऐसा है कुछ, और फिर ऐसा है, ठीक है। और बीच में भरा है इसमें म्यू, इसका म्यू भरा है कितना आपको तीन।
त्रिज्याएं आर है, त्रिज्याएं आर है, ठीक है। अब देखो पहले मैं इस बीच वाले जो भरा हुआ है इसके निकालता हूं वन अपॉन एफ, तो वन अपॉन एफ वन बराबर आएगा म्यू, म्यू कितना आपका तीन है, ठीक है, माइनस वन, हवा में निकाल रहा हूं मैं, है ना, तीन माइनस वन, ये बनेगा बच्चों वन अपॉन आर, और आर जो है इसका ऋणात्मक है, पीछे की तरफ है, आर इसका क्या है, ऋणात्मक है, पीछे की तरफ है, तो ये बनेगा बच्चों माइनस का दस, और ये माइनस का प्लस का दस, ये देखिए आप, तो वन अपॉन एफ वन का जो मान बनेगा आपका, यहां सॉल्व करोगे तो ये बनेगा दो, और यहां बनेगा दो बटा दस, <clears throat> देखिए माइनस दो बटा दस, तो वन अपॉन एफ वन की वैल्यू आ जाएगी बच्चों टू बाय फाइव माइनस का, तो वन अपॉन एफ वन की वैल्यू, तो वन अपॉन एफ इक्विवेलेंट का निकालने का तरीका होता है बच्चों वन अपॉन एफ वन, ठीक है, एफ वन उस तरफ वाले का है, ठीक है, उसे हमने काटा है, और जब हम काटते हैं तो फोकस दूरी बीच से क्या करते हैं, जब काटते हैं तो फोकस दूरी डबल हो जाती है, दुगनी, तो कितनी हो जाएगी वन अपॉन ट्वेंटी पहले वाले की, ठीक है। दूसरे वाले करोगे तो इसको हम जब लिखेंगे तो ये आएगा माइनस का टू अपॉन फाइव, और तीसरे वाले की भी वन अपॉन ट्वेंटी देख सकते हैं आप, क्योंकि काटा इसको हमने, ठीक है, बिल्कुल। देखिए अब अब एलसीएम लीजिए, तो एलसीएम कितना लोगे यहाँ पे, बीस ही ले लो, ठीक है, तो यहाँ एक, यहाँ बनेगा आपका चार, और ये आठ, और यहाँ आपको वापस से एक, तो वन अपॉन एफ तुल्य का मान जो है, तो वन अपॉन एफ तुल्य का मान क्या बनेगा आपका, माइनस का छह बटा बीस, तो एफ तुल्य का मान क्या आएगा दस बटा तीन, ये बनेगा आपका एफ तुल्य, नेगेटिव बनेगा, मतलब आपका दस बटा तीन नेगेटिव का। इस तरह से पूरा सॉल्व करना होता है। सवाल हमने ऐसे क्लासेस में किए हैं, हमारे ऐप पे हमने जो क्लासेस लिए हैं उसमें सारे सवाल ऐसे करा रखे हैं, ऐसे सवाल आते भी हैं नीट में। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल और बेहतरीन है बच्चों। यहां पे एक बोल रखा है हमारे पास, a cube of side two metre, एक क्यूब है, साइड दे रखी है उसकी दो मीटर है ना, place in front of the concave mirror of focal length दे रखी है बच्चों आपको एक मीटर है ना, इट्स फेस ए, ठीक है, डिस्टेंस दे रखा है तीन मीटर है ना, एंड फेस भी डिस्टेंस ऑफ फाइव मीटर, बिल्कुल ठीक है, mirror, the distance between the images of face A and B and heights of images of A and B. चलिए ये सवाल पूछा है आपसे, देख लीजिए सवाल को। तो हमारे पास क्या है यहाँ पे ये है, और ये क्यूब बच्चों पूरा ऊपर मानेंगे हम, नीचे नहीं मानेंगे, हम ऐसा मानेंगे कि ऊपर रखा हुआ है, क्योंकि फिर कंफ्यूज ना हो आप, पूरा ऊपर रखा है, चित्र बना के दिया है, थोड़ा कंफ्यूजिंग चित्र बना के दिया है, इस चित्र को ऐसे मत मानिए, इसको मानिए कि सारा का सारा जो हमारा क्यूब है, घन है, उसको ऊपर रख दिया हमने, है ना, जो पूरा घन है उसको हमने ऊपर रख दिया। तो ये घन की जो है लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई सब दे रखी है आपको दो, ठीक है, ये दूरी दे रखी है तीन, इसको मैं अलग से बनाता हूं अगले उस पर, तब पूरी बात समझ में आएगी आपको। देखिए ऐसा कुछ मानेंगे हम लोग, यहाँ पे हमारा एक घन है कोई, और एक घन पे आप जानते हैं इस प्रकार से घन, ये देखिए ये दूरी दे रखी है बच्चों आपको, ये दे रखी है आपको दूरी, आ, ये इसको मान लेते हैं ए, इसको बी, इसको सी, इसको डी, ऐसा मान लेते हैं, थोड़ा आसान हो जाएगा, तीन हो जाएगा और ये दो मीटर का, समझना आप बच्चों कैसे करते हैं। तो देखिए दोनों को निकालना पड़ेगा। अब दोनों को निकालने के लिए पहले हम ए बी की बात करते हैं और फिर हम बी सी डी की बात करेंगे। तो पहले ए बी की बात करने के लिए, अच्छा फोकस दूरी दे रखी है आपको, ये दे रखी है वन मीटर, और हमारे पास दर्पण या फिर हमारा मिरर जो है इट इज कॉनकेव, ठीक है। चलिए अब देखिए यहां पे करेंगे तो वन बाय we, पहले वाले की बात कर रहा हूं, पहले फर्स्ट वाले की बात कर रहा हूं जो पास में है उसकी बात कर रहा हूं। तो one by V minus one by U plus one by U is equal to one by F. तो वन बाई वी, वी की बात करेंगे, वी निकालना है या वी वन निकालना है आपको, पहले पहले वाले का वी वन मान लिया मैंने। इसका डिस्टेंस जो है ऑब्जेक्ट का वो कितना है आपका, तीन मीटर है। तो ये हम बोलेंगे माइनस का नेगेटिव होता है इस तरफ, आपको पता ही है, तीन is equal to one by F, और वन बाई एफ क्या होगा, माइनस। तो वन बाई वी वन का जो मान आएगा वो आएगा one by three minus one, two by three कर लेना आप, टू बाई थ्री। उल्टा करोगे वी वन की वैल्यू आएगी आपकी three by two, V one की वैल्यू आएगी बच्चों माइनस का थ्री बाई टू, देख सकते हैं आप, है ना, क्योंकि जब आप करेंगे तो ये थ्री से कटेगा, माइनस का टू बनेगा तो माइनस का थ्री बाई टू मीटर में चल रहा है, ये वी वन आ गया। अब मैग्निफिकेशन निकाल लेते हैं इस बात का, ठीक है, मैग्निफिकेशन आवर्धन निकाल लेते हैं। तो क्या होता है, माइनस का we by you, तो माइनस का we by you, और वी क्या है, माइनस का थ्री बाई टू, और यू क्या है आपका थ्री है, तो ये कितना बनेगा बच्चों, माइनस का नहीं, ये नीचे भी नेगेटिव है तो माइनस का वन बाई टू, और ये होता है we by you के, ये होता है H I upon H O के बराबर, तो ये हो जाएगा बच्चों H I one upon H O, और एच ओ कितना है आपका हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, वो दो मीटर है, क्योंकि हमें घन दे रखा है, घन की ऊंचाई भी दो मीटर होगी, है ना। देखिए तो एच आई की जो वैल्यू बनेगी बच्चों वो बनेगी आपकी एक मीटर, वो भी नेगेटिव में उल्टा, मतलब मेरा एक उत्तर आ गया कि भैया एक मीटर नीचे बनेगी और थ्री बाई टू पीछे बनेगी इधर की तरफ। अच्छा दूसरे की बात कर लेते हैं, दूसरा दूसरा कौन सा, सीडी की बात करते हैं। सेकंड की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, यहाँ हम सीडी की बात कर रहे हैं, तो सीडी की बात करेंगे वही काम करना है। तो वन बाई वी है ना, वन बाई वी देखो क्या बनेगा आपका, तो वन बाई वी प्लस हो जाएगा माइनस का, तो ये हो जाएगा माइनस का वन बाई यू, और वो पांच है, क्योंकि अब दूरी कितनी हो चुकी है यहां से यहां तक की, it is five, पांच हो चुका है। सीडी की बात कर रहे हैं, देखिए is equal to one by F, और एफ कितना है आपका यहाँ पे, वो है वन, देख सकते हैं माइनस वन, इधर ले जाइए तो वन बाई वी की वैल्यू आएगी बच्चों one by five minus one, तो ये आएगा आपका फोर बाय फाइव, उल्टा करोगे फाइव बाय फोर, तो वी की वैल्यू बनेगी माइनस का फाइव बाय फोर मीटर। अब आप एम निकालिए, वही सेम प्रोसेस को फॉलो करिए। एम क्या होता है, we by you minus का we by you, तो फाइव बाय फोर अपॉन फाइव करेंगे माइनस का, तो ये हो जाएगा आपका यहां से वन बाय फोर, और वन बाय फोर क्या होता है, एच आई टू अपॉन यहां पे भी टू है, तो एच आई टू की वैल्यू जो आएगी आपकी वो कितनी आ जाएगी बच्चों, वो आ जाएगी वन अपॉन टू।
वो भी नेगेटिव का आएगा, नेगेटिव का। अब देखिए सारी चीजें आ गई हैं। अगर हाइट की बात करेंगे तो एक का वन है, एक का वन बाई टू है। तो पहले किसका पूछा, ए और बी की बात कर रहा है, तो ए का हमारा कितना आया बच्चों, वन आया, ए का वन आया और बी का आया वन बाई टू, तो यहां दिख रहा है, यहां भी सेट हो रहा है वन और वन बाई टू, ठीक है। दोनों के बीच के अंतर पूछ रहा है, ये दोनों के बीच का अंतर भी पूछ रहा है, वो भी निकाल लेते हैं। दोनों के बीच का अंतर निकालोगे तो देखो इसका we one कितना है थ्री बाई टू पर, इसका कितना है फाइव बाई फोर पर। तो डिफरेंस पूछा है उसने, डिफरेंस कितना हो जाएगा दोनों के बीच में, हो जाएगा बच्चों आपका three by two minus five by four. Three by two होता है बच्चों वन पॉइंट फाइव और फाइव बाई फोर होता है वन पॉइंट टू फाइव, ये आप जानते हैं। तो जीरो पॉइंट टू फाइव बनेगा दोनों का अंतर, ये आंसर है। तो आप देख लीजिए सारे आंसर, तो जीरो पॉइंट टू फाइव, तो डी ऑप्शन जो है बिल्कुल सेट है एग्जैक्टली। दोनों के बीच का अंतर है 0.25, पहले वाले का है एक मीटर, दूसरे वाले का है 0.5 मीटर। ये देखिए, देखिए टाइम लगता है कुछ कुछ क्वेश्चन में, आप ये मत समझना कि सारे क्वेश्चन बस देखते ही हो जाएंगे, नहीं, कुछ सवाल ऐसे भी आते हैं जो रैंकर्स को डिसाइड करते हैं। जो रैंकर जो होते हैं ना, वो इन सवालों को गलत नहीं करेगा, क्योंकि सिलेक्शन लेना है उसको तो, उसका तो मोटिव बहुत क्लियर है, उसका मोटिव बहुत ही क्लियर है, सिलेक्शन लेने के लिए तैयार है वो, इसीलिए वो कभी गलत नहीं करेगा, है ना। देखिए अगला सवाल दो हमारे पास दे रखा है, ray of light fall on a transparent sphere, दे रखा बना के, ठीक है, ट्रांसपेरेंट स्फीयर है कोई, है ना, हमारे पास प्रकार से रे जा रही है, ऐसे गई लाइट, ठीक है। आगे क्या बोला है आपको यहां पे, the ray emerge from the sphere parallel to the line AB, जो भैया बाहर निकल रही है वो पैरेलल है इसके लाइन एबी के। क्वेश्चन हिंदी में पढ़ लीजिए, क्लियर हो जाएगा आपको। तो यहां पे बोल रखा है साफ साफ, किरण समांतर निकल रही है ए से बी के, पूछा क्या है, म्यू का मान पूछा है। तो देखो वैसे तो आप जानते हैं ये पास जाएगी पहले तो, और फिर यहां से अभिलंब जाएगा और वहां से सीधी निकलेगी, ऐसा बोला है सवाल में, क्लियरली बोला बच्चों। आप अगर देखें, महसूस कर पाए तो ये ऐसे जाएगा ना, ये अभिलंब है आपका और यहां सीधा निकलेगा, ऐसा बोला है, that is parallel. ये पैरेलल होगी, इस प्रकार से आपसे कहा है, इस प्रकार से आपको बोला गया है। चलो कोई दिक्कत नहीं, मान लेते हैं। म्यू निकालना है। अब देखो म्यू निकालने का तरीका बच्चों एक ही होता है, वो होता है स्नेल का नियम। अब बट दिक्कत क्या है स्नेल के नियम में, अगर मुझे यहां पर आर मिल जाए मेरा काम हो गया, ये आई मुझे पता है, आर मिल जाए मेरा काम हो जाएगा। आर निकालना है आपको किसी प्रकार से, आर निकालना है किसी प्रकार से, तो इसको पहले म्यू मान लेते हैं। अब देखिए ये एंगल बच्चों अगर देखा जाए तो ये हमारा 60 डिग्री होगा। क्यों? क्योंकि आपको पता है अंदर का माध्यम बाहर का माध्यम जब जानते हैं सेम होता है, और आपको पता होगा ये अगर आर है तो ये भी आर होगा, ये पता होगा। कैसे ये आर क्यों है? क्योंकि बच्चों ये वाली जो साइड है वो भी हमारी त्रिज्या है और ये वाली साइड जो हमारी त्रिज्या है, तो त्रिज्या के सामने वाले कोण भी समान होंगे। ट्रायंगल के हिसाब से त्रिज्या के सामने वाले कोण भी समान होंगे। तो देखो त्रिज्या के सामने वाला कोण आर आर समान हो गए, अगर आर समान है थीटा समान होना ही पड़ेगा, तो 60 डिग्री हो गया। ये 60 डिग्री तो ये भी 60 डिग्री, महसूस करिए, ये अगर 60 डिग्री है तो ये भी 60 डिग्री की लाइन ऐसे जा रही है सीधा, है ना, समांतर है ये, तो 60 डिग्री आ गया। ये 60 तो ये 120। देखो इसको मैं यहां बनाता हूं फिर से आपको, ताकि आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो, अच्छे से बनाता हूं। देखिए ऐसा कुछ है, ठीक है। यहां पे हमारे पास क्या है, ऐसे एक लाइन थी सेंटर से जा रही थी, और यहां पे हमारे पास एक किरण आई इस प्रकार से, ray is coming from here और रे ऐसे आ रही है विद एंगल ऑफ 60 डिग्री, ठीक है। फिर आपने कहा सर यहां से होगी परावर्तित, मैंने कहा हाँ ठीक है हो जाएगी, ये सेंटर पॉइंट है और यहां से हमने इसको ऐसे कर दिया और ये चली गई सीधी स्ट्रेट, ऐसा कुछ हुआ, ठीक है। अब आप खुद देखिए यहाँ पे, समझना आप, अब ज्यादा टाइम लगेगा नहीं, बस प्रैक्टिस चाहिए आपको यहाँ पे। ये बच्चों आर होगा और ये भी आर होगा आपका, और ये दोनों आर समान होंगे क्योंकि ये त्रिज्या जो है आपकी, ये रेडियस, ये रेडियस है और ये भी रेडियस है, और रेडियस के सामने वाला एंगल समान होगा। अगर साइड सेम है, अगर हमारी साइड सेम है तो सामने वाला कोण भी समान होता है, ठीक है। देखिए तो साइड सेम है, सेम हो जाएगा, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। अब इसका मतलब बच्चों ये वाला जो एंगल है 60 डिग्री होगा, क्योंकि हमें पता है आई और आर, आई और ई समान होंगे, क्योंकि सब कुछ सेम दे दिया। ये देखो आर भी सेम है, आर भी सेम है, तो हमारे एंगल दोनों सेम हो जाएंगे। और जब ये एंगल सेम है तो ये एंगल भी आपका कितना है, 60 डिग्री हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, 120 डिग्री। देखिए आप, ये हो जाएगा बच्चों आपका 120 डिग्री। अब ये 120 डिग्री है तो इन तीनों का सम कितना होगा ट्राइंगल के अंदर, वो भी आप जानते हैं। इन तीनों का सम कितना हो जाएगा, आर प्लस आर प्लस 120 बराबर कितना हो जाएगा, 180 डिग्री। तो 2r का मान कितना हो जाएगा, आप देखेंगे यहाँ पे, वो हो जाएगा कितना आपका, हो जाएगा 60 डिग्री। आर का मान कितना आ गया, 30 डिग्री। ये जैसे ही आपको दिमाग में आ जाएगा काम खत्म। मैंने क्या बोला, आर निकलते ही काम खत्म, ठीक है। मैंने क्या बोला आपको, अगर आर निकल गया तो मेरा काम खत्म है, स्नेल का नियम लगा दूंगा, काम खत्म हो जाएगा। लगाइए स्नेल का नियम, तो लगाइए म्यू वन साइन आई, बाहर तो कुछ है ही नहीं, तो साइन 60 is equal to mu sine 30, ये बनेगा आपका आंसर। तो म्यू का मान क्या बनेगा, साइन 60 होता है रूट थ्री बाई टू, है ना, और साइन 30 होता है वन बाई टू, ये देखिए आप, है ना, तो ये बनेगा रूट थ्री बन जाएगा आपका आंसर। देख सकते हैं आप, root three is the answer. तो हमारा जो आंसर बनेगा वो टू ऑप्शन बनेगा। सिस्टमैटिकली करिए, थोड़ी गणित लगेगी, थोड़ी मैथ्स लगेगी, बिना उसके नहीं चलेगा काम। सवाल बढ़िया होते हैं तो समय लगता भी है। चलिए आराम से अगला सवाल करिए। अगला सवाल बोला है आपको, प्रकाश की एक किरण अपवर्तनांक रूट थ्री के एक आयताकार कांच के स्लैब में आपतन कोण 60 से प्रवेश करती है। यह स्लैब स्लैब के अंदर 5 सेंटीमीटर की दूरी तय करती है और स्लैब से बाहर निकलती है, ठीक है। आपतित और निर्गत किरण के बीच की लंब दूरी पूछा आपसे, ठीक है, आपतित और निर्गत। तो ऐसा कुछ है, आप देखेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे हमारे पास एक किरण, किरण आप जानते ही हैं, ऐसे आ रही है कोई किरण, ठीक है ना, देखो ग्लास स्लैब, इसको ऐसे बनाते पट्टिका, ठीक है। चलिए यहां से कोई हमारे पास किरण आई इधर से किसी एंगल पे, तो ये एंगल किसी एंगल पे किरण आ रही है, फिर हमने कहा ठीक है भैया ये एंगल आई, ठीक है, फिर पास जाएगी और फिर वापस से क्या है बाहर निकल जाएगी, ऐसे कुछ होता है।
ये देखो ऐसे कुछ होता है बच्चों, है ना, बिल्कुल। अब देखिए यहां से हमारा आपतित कोण ये हमारा गया और ये बाहर निकल गया इस प्रकार। अच्छा ये दे रखा है आपको एंगल, ये दे रखा है आपको एंगल, एंगल दे रखा है रूट थ्री पहले तो दे रखा है और एंगल दे रखा है साठ डिग्री, तो ये हमें साठ डिग्री दिया है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है फिर तो, ये साठ डिग्री आपको पता है, ठीक है। चलो ये आर निकाल लो, आर निकाल लो, तो म्यू वन साइन आई, तो साइन साठ बराबर क्या हो जाएगा, म्यू है रूट थ्री और साइन are, ठीक है, ये बनेगा रूट थ्री बाई टू, ये बन जाएगा वन बाई टू बराबर साइन are, are का मान तीस हो गया, तो ये तीस हो गया, ये भी पता है आपको। चलो ये भी तीस पता है, ये भी तीस पता है, ये वापस साठ हो जाएगा, ये पता है आपको। आप पूछा क्या आपसे, आपसे पूछा क्या है यहाँ पे, ये समझना, और जो पूछा गया है वो समझना आपसे, आपसे यहाँ पूछा है कि यहाँ पढ़िए आपतित और निर्गत किरण के बीच की लंबवत दूरी, आपतित और निर्गत किरण के बीच की ये आपतित किरण है आपकी, ये लंबवत दूरी जो है ये निकालनी है आपको, ये ये दूरी। वैसे उसका फॉर्मूला पढ़ा होगा आपने, लेटरल डिस्प्लेसमेंट है ना, वो लगा दीजिए। तो हमारा फॉर्मूला जो होता है बच्चों आपको पता होगा लेटरल डिस्प्लेसमेंट का, होता है T sine I minus R upon cos R, ये होता है बच्चों लेटरल डिस्प्लेसमेंट का, ये हमारा फॉर्मूला होता है लेटरल डिस्प्लेसमेंट का, T sine I minus R cos R. अब साइन पता ही है आपको, आई आपको पता ही है, आई का मान कितना दे रखा है, आई का साठ है, आर का मान कितना दे रखा है तीस है, सब कुछ पता ही है आपको, बस प्लेस कर दीजिए, है ना। एक और दिक्कत जो है वो समझना आप यहाँ पे, जो इसने बोला है यह स्लैब के अंदर पांच सेंटीमीटर की दूरी तय करती है, बस ये वाली दिक्कत है एक, ये स्लैब के अंदर बच्चों पांच सेंटीमीटर की दूरी तय करती है, ये समझना पड़ेगा। मतलब ये दूरी जो है पांच सेंटीमीटर आपकी, पांच सेंटीमीटर, उससे टी निकल जाएगा। देखो मैं निकाल ही देता हूं पूरा आंसर आपके सामने, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखिए ये देखिए हमारे पास ये दे रखा है पांच सेंटीमीटर, ये पांच सेंटीमीटर है, ये तीस है, तो कितना बनेगा पांच कॉस तीस, तो हमारा जो टी बनेगा, जो चौड़ाई बनेगी इसकी, वो क्या बनेगी आपकी, टी का मान बनेगा पांच कॉस तीस, और टी का मान क्या होगा पांच कॉस तीस, पांच रूट तीन बटा दो, फाइव रूट थ्री बाई टू, बस रख दीजिए आगे आंसर, ठीक है बिल्कुल। तो यहां पे आप कर सकते हैं, डी का आंसर क्या आएगा, टी कितना है आपका फाइव रूट थ्री बाई टू, ठीक है, साइन आई माइनस are, तो आई माइनस are बनेगा साइन तीस, तो वन अपॉइंट टू, और कॉस बनेगा root three by two, cos three बनेगा वो हमारा root three by two, solve कर लेना आ जाएगा आंसर, ये हमारा आंसर है, ठीक है बच्चों। ऐसे करना आपको, क्योंकि हम जानते हैं ये फॉर्मूला आप जानते हैं इस प्रकार से। अगला सवाल, अगला सवाल देखिए, अपवर्तनांक 1.6 का एक तरल, ठीक है ना, एक तरल है, अपवर्तनांक 1.5 कांच के नमूने की गुहा में ऐसे भर दिया, ठीक है, चित्र में दर्शाया गया है। यदि प्रत्येक वक्री सतह की वक्रता त्रिज्या, है ना, प्रत्येक वक्री सतह की वक्रता त्रिज्या 0.2 मीटर है, बहुत बढ़िया, तो व्यवस्था का एक रूप से व्यवहार करेगी, ये पूछा आपसे सवाल। वैसे आपने अभी अपन ने ऐसा किया था, बट फिर से करते हैं। तो सवाल में ऐसे सतह है, फिर ऐसे सतह, फिर ऐसे सतह, फिर ऐसे सतह, इस प्रकार से, और सभी की बोला उसने साफ साफ सभी सतह की। तो मैं इसको अलग से करता हूं, बना के बनाना पड़ेगा। देखिए ऐसा दे रखा है बच्चों, पहले देखो इसको मैं आराम से बनाता हूं, थोड़ा बढ़िया सवाल है, देखिए है ना। फिर ये ऐसे बन जाएगा और फिर ये ऐसा है, ऐसा है, इस प्रकार से। यहां पे तीन है बच्चों आपके पास, ये आपका ए है, ये आपका बी है, ये सी है। यहां का म्यू दे रखा है 1.5 और यहां का म्यू दे रखा है 1.6, ऐसे दिया है। तीनों को अलग अलग निकाल के जोड़ना पड़ेगा आपको, उससे आंसर आएगा। और सभी का आर आपको दे रखा है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। देखो वन अपॉन एफ वन निकालता हूं पहले वाले का, तो वन अपॉन एफ ए और वन अपॉन एफ सी समान होगा, सिमिलर दिख रहे हैं आपको, दिख ही रहा होगा, ठीक है, बिल्कुल है ना। चलिए अगर एफ ए और एफ सी बराबर हैं तो उसका मान क्या होगा, म्यू टू, तो म्यू कितना है 1.5 point five minus one, one upon R one ये पीछे की तरफ है नेगेटिव, तो ये माइनस वन अपॉन, अच्छा जीरो पॉइंट टू दिया है, मीटर में दिया है, सेंटीमीटर में बीस बन जाएगा, तो बीस माइनस का वन अपॉन बीस ये बन जाएगा, देख लीजिए आप। तो यहां से बनाओगे ये आएगा वन अपॉन टू और ये आएगा वन अपॉन टेन, तो ये आएगा नेगेटिव का, तो ये आएगा माइनस का वन अपॉन ट्वेंटी, देख सकते हैं एफ ए और एफ सी समान आ गया। अगर एफ बी की बात करें तो एफ बी बीच में है, उसका बनेगा वन पॉइंट सिक्स माइनस वन, ठीक है, वन अपॉन आर तो one upon twenty plus one upon twenty, ठीक है, तो ये बनेगा वन अपॉन टेन, ठीक है, ये वन अपॉन टेन बनेगा और ये देख सकते हैं आप कितना है, तो जीरो पॉइंट सिक्स बाय टेन, या फिर कुछ और कर लो सॉल्व करके, ठीक है, यही छोड़ दिया मैंने, प्लस का बन जाएगा। अब निकालना है तुल्य का पूरे, तो वन अपॉन एफ इक्विवेलेंट जो बनेगा आपका वन अपॉन एफ वन कितना बनेगा, वन अपॉन ट्वेंटी है ना, plus zero point six upon ten, और फिर बनेगा यहाँ पे माइनस का वन अपॉन ट्वेंटी। इन तीनों सॉल्व कर दो, बीस ले लो एलसीएम, बीस ले लो एलसीएम, यहां जाएगा बच्चों माइनस वन, यहां जाएगा वन पॉइंट टू, डबल करना पड़ेगा, टू है, ठीक है, और यहां जाएगा माइनस वन, ये देखिए। तो यहां पे जब एफ इक्विवेलेंट की वैल्यू निकालोगे आप, उल्टा करोगे तो वैसे माइनस में बनना है, तो ये बनेगा बीस बटा जीरो पॉइंट आठ माइनस का, खोलेंगे इसको तो ये जीरो आ जाएगा ऊपर एक और, तो ये बनेगा दो सौ बटा आठ, इसे उड़ा दो, चार से उड़ाओगे बच्चों तो क्या बनेगा, चार से सीधा, चार से उड़ा दिए, चार से दो बार में, चार से बनेगा आपका पचास, पच्चीस बन जाएगा बच्चों, माइनस का पच्चीस, तो एफ की इक्विवेलेंट की वैल्यू जो आएगी माइनस का पच्चीस, मतलब डाइवर्जिंग हमारा शो करेगा इस प्रकार। तो माइनस का पच्चीस या जीरो पॉइंट टू फाइव एक ही बात है, और डाइवर्जिंग शो करेगा तो इसका बी आंसर आएगा अपसारी लेंस, क्योंकि आपको पता होगा अपसारी नेगेटिव फोकल आते ही अपसारी होता है, डाइवर्जिंग होता है, ठीक है, और वो सेंटीमीटर में है तो हम जानते हैं इसको लिखने का तरीका 0.25 मीटर, वो भी नेगेटिव का इस तरह से। तो ये आपका आंसर बी आ गया।
अगला क्वेश्चन बच्चों, सारे सवाल बहुत बेहतरीन सवाल हैं, कैलकुलेशन तो करनी पड़ेगी, ऑप्टिक्स का सवाल है यार, ऑप्टिक्स में ये दिक्कत आती है कैलकुलेशन की। अगला सवाल देखिए, अगला दे रखा है आपको यहाँ पे आर त्रिज्या 100 सेंटीमीटर का कोई आर त्रिज्या है, कांच का गोला पानी के अंदर रखा जाता है, पानी के अंदर रखा जाता है, बिंदु बिंब हमारा ओ है ना, को ए से, यहां से ए से 20 सेंटीमीटर दूरी पर रखा गया है, जैसे कि चित्र में दिखाया गया है। गोले के दूसरी तरफ देखने जाने पर प्रतिबिंब की स्थिति और प्रकृति पूछा है, मतलब दूसरी तरफ से देख रहा है तो प्रतिबिंब की स्थिति और पूछ रहा है बिल्कुल प्रकृति क्या होगी, तो स्थिति कहां से निकालनी है बताया नहीं है, देखते हैं चलो, ठीक है। तो देखिए पहले यहां से देख रहा है और पानी के अंदर रखा है, साफ बोला है, पानी के अंदर रखा है, साफ बोला है, ठीक है। तो फोर बाय थ्री में रखा है, इसका म्यू कितना है आपको, इसका म्यू थ्री बाई टू है। तो एक फॉर्मूला होता है mu two by V minus mu one by U is equal to mu two minus mu one by R. तो देखिए हमारे पास दो बार करना पड़ेगा, दो सतहों से करना पड़ता है अलग अलग करके, तो देखो लगाता हूं मैं। तो म्यू टू, म्यू टू कितना है आपका, दूसरा माध्यम, तो थ्री बाई टू वी है ना, और ये we one होगा आपका, माइनस माइनस हो जाएगा, और ये इस तरफ ही है तो ये प्लस हो जाएगा, क्योंकि हम जानते हैं साइन कन्वेंशन लगाना पड़ेगा, जीरो कॉमा जीरो इस तरफ है तो प्लस हो जाएगा, प्लस हो जाएगा mu one by U, mu one कितना है फोर बाई थ्री, तो फोर बाई थ्री और यू कितना है आपका बीस centimetre is equal to mu two minus mu one, तो ये बनेगा three by two minus four by three upon R, mu two minus mu one by R. R धनात्मक है, दिख रहा होगा आपको दस हो जाएगा ये, ठीक है, देख लीजिए आप। अब यहां देखेंगे three by two V one, तो three by two V one, ठीक है, उधर ले जाइए इसको, तो यहां कितना बनेगा ये सॉल्व करोगे तो नौ माइनस आठ एक बटा छह, ठीक है, एक बटा छह बनेगा, देख लीजिए आप, ठीक है ना। तो नौ माइनस एक, एक बटा छह बन जाएगा आपका, तो एक बटा साठ, वन बाई सिक्सटी, और यहां माइनस का बनेगा आपका, यहां सॉल्व करेंगे तो ये फोर से बन जाएगा फाइव, तो यह बनेगा माइनस का पंद्रह, ठीक है। चलो एलसीएम ले लो साठ, यहाँ पे साठ एलसीएम लोगे तो यहां बनेगा वन और यहां बनेगा चार, ठीक है। तो थ्री बाय टू we देख सकते हैं, ठीक है। तो v का मान जो है यहाँ माइनस थ्री बन रहा है, माइनस थ्री से ये कट जाएगा थ्री, और v की वैल्यू जो आ रही है आपकी तीस आ रही है। देखो सॉल्व करो आप यहाँ पे आराम से, तो v का मान जो बनेगा आपका तीन से तीन कट गया, तो ये बनेगा माइनस का तीस सेंटीमीटर। एक्चुअली v का मान माइनस तीस आ गया, मतलब उस तरफ ही बन गई प्रतिबिंब, ठीक है। देखिए एक एक चीज समझनी पड़ेगी आपको, सिस्टम चलना पड़ेगा, है ना, बिल्कुल, है ना, बिल्कुल। तो देखिए सिस्टम चलना पड़ेगा, क्योंकि सवाल जितने भी लाया हूं मैं कैलकुलेशन वाले लाया हूं, नॉर्मल सवाल तो आप खुद भी कर सकते हो, बट कैलकुलेशन वाले सवाल में एक चीज समझनी पड़ती है इस तरह से। ये काफी बड़े बड़े सवाल है। अब देखिए पीछे जो है हमारा बना, तो देखिए मैं अब इसको बना के दिखाता हूं आपको यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो हमारी प्रतिबिंब जो बनी वो कहाँ बनी, यहां बन गई आपकी। ये फर्स्ट प्रतिबिंब है आपकी, ये फर्स्ट हमारी प्रतिबिंब है, और ये सेपरेशन जो बना वो 30 सेंटीमीटर बना, और ये हमारा 20 तो पहले से ही चल रहा है इस प्रकार। अब ये सरफेस की हम बात करेंगे, इस सरफेस की बात करेंगे, क्योंकि दो बार करना पड़ेगा, हम इधर से देख रहे हैं इस प्रकार। हाँ चलिए अगर आप देखें यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको सॉल्व करने के लिए तरीका अपनाना पड़ेगा। अब लगाइए वापस से वही चीज, अब ये बाहर जा रही किरण, तो हमारे पास जो है ये म्यू टू जो होगा आपका ये हो जाएगा फोर बाई थ्री, और म्यू वन क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा थ्री बाई टू। तो म्यू टू बाई we, तो हम बोलेंगे म्यू टू, म्यू टू हो जाएगा फोर बाई थ्री और ये वी फाइनल है, है ना, minus mu one by U उधर की तरफ है, नेगेटिव ही लेंगे, है ना, तो प्लस हो जाएगा म्यू वन, म्यू वन कितना है थ्री बाई टू और ये कितना हो जाएगा पचास, ठीक है, is equals to mu two minus mu one. तो म्यू टू कितना है आपका बाहर की तरफ, म्यू टू जो है आपका वो है four by three minus three by two, क्योंकि अंतिम माइनस प्रारंभिक अपॉन are जो है इस बार क्या है, इस बार नेगेटिव है, तो माइनस का कितना हो जाएगा टेन, क्योंकि उसका आर जो है उसे टेन दे रखा है, बढ़िया, ठीक है। अब देखो सॉल्व करो उसको, तो फोर बाय थ्री वी यहां से करोगे तो बनेगा प्लस का थ्री बाय हंड्रेड, और यहां बनेगा आपका करोगे तो माइनस का बनेगा माइनस का वन अपॉन सिक्सटी, माइनस का प्लस का हो जाएगा वन अपॉन सिक्सटी, देख सकते हैं, क्योंकि आप जब करेंगे सॉल्व तो ये छह बनेगा और यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा नीचे से, उधर भेज दीजिए, तो फोर अपॉन थ्री वी की जो वैल्यू बनेगी वन अपॉन सिक्सटी माइनस का थ्री अपॉन हंड्रेड, देख सकते हैं आप। एलसीएम ले लो, यहाँ पे एलसीएम ले लो, एलसीएम लेने के लिए जो अच्छा लगे वो ले लो एलसीएम, ठीक है ना। तो आप ले लीजिए सिक्सटी इंटू हंड्रेड ले लीजिए सीधा एलसीएम, ज्यादा मेहनत नहीं करेंगे। इसको इधर इधर भेजो तो ये सौ बनेगा और इधर बनेगा बच्चों एक सौ अस्सी, देख सकते हो आप। तो घटाओगे उल्टा कर दोगे तो ये बनेगा थ्री वी अपॉन फोर, उल्टा करोगे तो ये आएगा साठ इंटू सौ अपॉन यहां बनेगा बच्चों माइनस का अस्सी, है ना, देख लीजिए। ये जीरो से जीरो एक कटी जाएगा आपका, चार से दो बार में उड़ी जाएगा ये आपका, है ना, तीन से दो बार में उड़ी जाएगा आपका, दो से दो बार में उड़ी जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं v की वैल्यू कितनी बनी, माइनस का सौ सेंटीमीटर। तो सौ सेंटीमीटर वाला जो आपका आंसर है वो आ चुका है। अब इन दोनों में से दिक्कत वाली बात है, देखिए आप, इन दोनों में दिक्कत वाली बात है, देख सकते हैं। अब उस तरफ बना है, एक्चुअली इस तरफ हमारी बन रही है, आप देखिए सौ बन रहा है तो आपका ऑब्जर्वर यहां है, उसको प्रतिबिंब यहां कहीं दिखेगी इस तरफ, और जब भी ऐसा होता है तो हम जानते हैं वास्तविक नहीं होता, वो आभासी होता है, तो आपका आंसर ये सी आ जाएगा। वास्तविक के लिए उस तरफ मिलना चाहिए, अंदर की तरफ, तो आभासी हो जाएगा यहाँ पे। अब इसका आंसर परफेक्ट है, थर्ड आंसर इसका परफेक्ट, देख लीजिए इसको, ठीक है। तीसरा उत्तर बिल्कुल परफेक्ट है इसका, ये आंसर है। अगला सवाल बच्चों, अगला सवाल और बेहतर, देखो सारे सवाल बेहतर से बेहतर हैं, ऐसे सवाल आपने अगर किए हैं तो बिल्कुल बहुत सही प्रैक्टिस कर रहे हो, ठीक है। अब ये सवाल बिल्कुल नया दिखेगा आपको, बट है आसान काफी। देखिए, माना आर और आर डैश एक समबाहु प्रिज्म के अंदर के कोण है, ठीक है, कोणों को डिग्री से दर्शाते हैं, ठीक है। माना कि कुछ समय अंतराल में t बराबर जीरो से t बराबर t पर आर डैश समय के साथ परावर्तित हो रहा है। आर डैश जो है आपका समय के साथ क्या हो रहा है, परावर्तित हो रहा है, समय के साथ बदल रहा है, बोला है क्लियरली, ठीक है, बदलता है।
इस समय के दौरान आर अलग अलग होगा, इस समय के दौरान बच्चों आर अलग अलग होगा, तो आर के बारे में पूछे, मतलब आपसे दो होते हैं ना बच्चों, देखो दिख रखा है, या आर आर होता है या आर डैश होता है, और आर डैश का मान दे रखा है आपको यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर, वो दे रखा है कितना, टेन प्लस टी स्क्वायर, ये दे रखा है, आर डैश का मान दिया है ना, आर का मान पूछा आपसे। अब क्या करेंगे इसमें, अब प्रिज्म के क्या करेंगे, है ना, बिल्कुल सोचो इस बात को। अब प्रिज्म के बारे में पूछा है, क्या करोगे आप, अब प्रिज्म के बारे में अगर पूछा है क्या करोगे, तो फॉर्मूला याद कर लो, जिसको फॉर्मूला याद है वो दो सेकंड में कर देगा इसको, दो सेकंड में ज्यादा बोल रहा हूं मैं, ठीक है, जिनको फॉर्मूला याद है। एक फॉर्मूला पढ़ा होगा आपने बच्चों, आर प्लस आर डैश का मान ए के बराबर होता है, ये पढ़ा हो अगर आपने फॉर्मूला तो काम हो गया, ठीक है, नहीं पढ़ा तो फिर छोड़ देना, फिर कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। आर प्लस आर डैश का मान जो हो जाएगा वो ए हो जाएगा, ठीक है, आर ये रहा, आर डैश ये रहा, और ए होता है बच्चों हमारा प्रिज्म कोण। साफ साफ लिखा हुआ है सवाल में, समबाहु प्रिज्म है, सम, समबाहु हमारा प्रिज्म है, और समबाहु प्रिज्म है तो ए का मान कितना आ जाएगा, साठ डिग्री। बस क्वेश्चन खत्म, ठीक है। आर डैश निकालना है, ठीक है, निकालना क्या, आर निकालना है, तो आर का मान क्या होगा, A minus R dash. Tough दिख रहा है सवाल, है कुछ नहीं उसमें, सवाल टफ दिख रहा है, है कुछ नहीं, खोखला सवाल है, ठीक है, बस हो गया। आर का मान निकालना, ए कितना है आपका साठ, और ये कितना हो जाएगा टेन प्लस टी स्क्वायर। कुछ लोग छोड़ देंगे देखते ही, अरे सर ये तो क्या टी स्क्वायर में क्या जिंदगी में पढ़ा ही नहीं आज तक ऐसा, बट ऐसा नहीं होता। आप कॉन्सेप्ट क्लियर है आपका तो कुछ भी सवाल आ जाए कोई नहीं रोक सकता आपको सिलेक्शन से। फिफ्टी माइनस टी स्क्वायर, ये देखिए, देख लीजिए कहां पे दिख रहा है, तो पहला ऑप्शन दिख रहा है मुझे फिफ्टी माइनस टी स्क्वायर, ये आंसर है, ठीक है। तो फिफ्टी माइनस टी स्क्वायर केवल कॉन्सेप्ट पे डिपेंडेंसी होती है, सवाल में कुछ भी लिख के छोड़ दे कुछ फर्क नहीं पड़ता। कॉन्सेप्ट क्लियर है, दो सेकंड लगेंगे करने में आपको। तो ये चीज आपको पता होगी, ये चीज शुरुआत में होती है प्रिज्म में, शुरुआत में ही कि आर प्लस आर डैश का मान ए के बराबर होगा, शुरुआत में ही पढ़ते हैं हम प्रिज्म के अंदर ऐसा। अगला सवाल और बेहतर और शानदार, ठीक है, देखो अगला सवाल पढ़ेंगे और मजा आएगा आपको, बिल्कुल बिल्कुल शानदार। देखिए अगला सवाल क्या दे रखा है, एक बिंब है ना, बिंब मुख्य अक्ष के 45 डिग्री पर रखी हुई है। कोई अपना बिंब है, कोई ऑब्जेक्ट है, कोई वस्तु है, ऐसे गति कर रहा है, इस प्रकार से गति कर रहा है, ऐसा बोला गया है। गति करना शुरू कर देता है, गति करना शुरू कर देता है। शुरुआत में उसने ऐसे एंगल पे, चलो आगे बोला है बच्चों यहाँ पे फोकस दूरी दे रखी है 10 सेंटीमीटर, है ना, है ना, उभयलिंगी लेंस के सामने थीटा कोण को दर्शाता है, मतलब ये हमारी प्रतिबिंब है, ये बिंब है हमारी प्रतिबिंब है, उस कोण दर्शाता है जिसका प्रतिबिंब मुख्य अक्ष से गति करना शुरू करती है। तो थीटा का मान बताना है आपको, आ जाइए। मतलब आपका वस्तु जो है ऐसे चल रहा है, इसका वेग दिया नहीं है, मैं वी मान लेता हूं, क्या दिक्कत है, ये वी वेग से चल रहा है। प्रारंभिक अवस्था में कोण कितना थीटा है, तो ये पूछता है, मतलब 45 डिग्री है, ये पूछता है बताइए प्रतिबिंब या बिंब का एंगल कितना होगा। अब सवाल देखते ही मजा आ जाएगा आपको, ठीक है। अब देखो सोचो, यहां पे पूरा कॉन्सेप्ट लगेगा अब वेग वाला, अगर आपको याद है तो हो जाएगा, नहीं तो अटक जाएंगे आप।
अगर आपको फॉर्मूले याद है वेग वाले तो आप दो सेकंड में कर लेंगे, कुछ ज्यादा टाइम लगेगा नहीं। तो पहले तो वस्तु की दूरी दे रखी है बीस सेंटीमीटर, इससे निकालता हूं मैं। पहले हमें देखो जितने फॉर्मूले होते हैं वेग वाले उनमें m होता है, याद करिए, है ना। m मतलब आवर्धन होता है, तो आवर्धन निकालने के लिए हमें लगाना पड़ेगा one by v minus one by u. तो u कितना है आपका यहाँ पे बीस है, तो ये हो जाएगा प्लस वन बाई बीस। फॉर्मूला याद करिए, one by v minus one by u is equal to one by f, ठीक है ना। तो वन बाई एफ कितना है बच्चों, वन अपॉन दस दे रखा है प्लस का साफ साफ, तो वन बाई वी का मान आएगा one upon ten minus one upon twenty. LCM लोगे बीस, यहां जाएगा आपका बीस, यहां जाएगा आपका दो, है ना, यहां जाएगा एक, तो v का मान क्या बनेगा आपका बीस सेंटीमीटर। तो v जो बन गया आपका बीस सेंटीमीटर बन गया, ये देख लीजिए आप। मतलब v जो है आपकी प्रतिबिंब दूरी जो है वो कितनी बन गई, बीस सेंटीमीटर। यहां लिखता हूं, तो v का मान कितना बन गया, बीस सेंटीमीटर। सिस्टम समझिए, v आ गया, m निकालना पड़ेगा। अब मैं m क्यों निकाल रहा हूं अभी दिखाऊंगा आपको मैं। M क्या होता है बच्चों हमारा, वो होता है v by you, और v कितना है, बीस है आपका, है ना, और u कितना है आपका, माइनस का कितना है, बीस है। तो यहां से बनेगा आपका ये एक बनेगा। वैसे तो ये निकालने की जरूरत नहीं थी क्योंकि आपको दिख रहा होगा ये टू एफ पे रखा है, कहां रखा है, टू एफ पे रखा है। जब टू एफ पे रखा है तो टू एफ बनेगा। तो m का मान आ गया हमारा माइनस का एक, बहुत शानदार। अब देखिए मैं इसको प्रूफ करता हूं फटाफट से, देखिए आपके सामने है ना, देखिए फटाफट से प्रूफ कर देता हूं। तो ये देखो एंगल हमारा कितना है, ये ऐसे जा रहा है, तो ये v है, ठीक है। यहां घटक होगा बच्चों, ये हो जाएगा v, है ना, है ना। ऐसे कर लेते हैं बच्चों, हमारे दोनों घटक बराबर होंगे इस बार। तो ये x का घटक भी v होगा और y वाला घटक भी v होगा, क्योंकि आप जानते हैं एंगल कितना है, पैंतालीस डिग्री है, दोनों घटक क्या होंगे हमारे, बराबर होंगे। ये प्रतिबिंब की वस्तु की बात कर रहे हैं। अच्छा, प्रतिबिंब के पास दो वेग होंगे, एक x में होगा, तो प्रतिबिंब का x का वेग निकालते हैं पहले। तो प्रतिबिंब का x का वेग का फॉर्मूला होता है बच्चों, आपको पता होगा यहाँ पे, ठीक है, वो होता है एम स्क्वायर वी ओ। क्या होता है, एम स्क्वायर वी ओ। तो we x का फॉर्मूला बनेगा एम स्क्वायर, एम कितना है, वन है, तो वी ओ के बराबर बन जाएगा, ये देखो वी। मतलब इसका मतलब ये है हमारा फॉर्मूला होता है एम स्क्वायर वी ओ, तो मतलब प्रतिबिंब जो है वो भी आगे जा रही होगी इस प्रकार से। वी वाई में जो होता है हमारा बच्चों होता है एम इंटू वी, है ना, ओ, ये बनता है आपका एम इंटू वी ओ। तो जो वी वाई के लिए देखोगे आप तो एम की वैल्यू क्या है, माइनस वन, और वी ओ क्या है, वी है, तो वी वाई जो बनेगा आपको बनेगा माइनस का वी। इसका मतलब यह है असली में जो है हमारी प्रतिबिंब इधर जा रही है वी से, समझना इसको बनाता हूं मैं, प्रतिबिंब असली में हमारी इधर जा रही है वी से और नीचे जा रही है वी से। तो ये एंगल क्या पूछा था आपको, ये पूछा था आपको एंगल, तो यहां पे ये एंगल ये होगा, है ना। तो असलियत में अगर आप देखें तो प्रतिबिंब ऐसे जा रही होगी, ये थीटा पूछा है तो ये तो ये पूरा निकालना पड़ेगा आपको, ठीक है। अब कैसे दिया उसने, तो बस आगे आंसर बच्चों, है ना। देखो तो हमारे पास जो एंगल होगा ये कितना होगा, पैंतालीस डिग्री नीचे की तरफ होगा। तो जो अल्फा का मान होगा आप खुद देखिए नीचे की तरफ है तो माइनस का क्या होगा, पाई बाई फोर, या माइनस का हो जाएगा पैंतालीस डिग्री, ये आपका उत्तर है।
क्योंकि आवर्धन अभी एक आ गई, सवाल टफ और हो सकता था कि आवर्धन निकालो फिर सोचो, तो यहां पे फॉर्मूले पता होने चाहिए आपको। एक्स दिशा में फॉर्मूला होता है एम स्क्वायर वी ओ और वाई दिशा में होता है एम वी ओ, ये पता होंगे फॉर्मूले। तो सीधा सीधा दिख रहा है बच्चों हमारा आंसर क्या होगा, माइनस का होगा पाई बाई फोर, मतलब क्या हो जाएगा इस प्रकार से, मतलब हमारी प्रतिबिंब ऐसे जारी होगी, असलियत में लगा ऐसा रहा है, ऐसे जारी होगी। कितना एंगल पे, 45 डिग्री पे, तो यहां से कितना होगा माइनस का 45, है ना, इस प्रकार से। तो यहां पे हमारी प्रतिबिंब का असली गति जो है वो इस दिशा में होगी आपकी इस प्रकार से, और ये एंगल है 45 डिग्री, इसीलिए उसने माइनस का 45 चूज किया है। आ जाइए फटाफट से अगला सवाल बच्चों, अगला क्वेश्चन, अगला सवाल और बेहतर है, <clears throat> अगला सवाल और बढ़िया है। देखते हैं अगला सवाल। स्क्वायर दे रखा है, एबीसीडी साइड दे रखी है बच्चों, एक मिलीमीटर कैप्टन है, डिस्टेंस ऑफ 15 सेंटीमीटर, ठीक है, सब दे रखा है, 15 सेंटीमीटर रख दिया। चलिए दर्पण दे रखा है हमारे पास, कॉनकेव है, ठीक है, अवतल है, और बोल रखा है फोकल लेंथ ऑफ मिरर दे रखी है 10 सेंटीमीटर, फोकल लेंथ दे रखी है 10 सेंटीमीटर, सब दे रखा है आपको। फोकस दूरी दे रखी है बच्चों आपको 10 दस सेंटीमीटर, सब कुछ पता है। Length of the perimeter of the image, जो हमारी प्रतिबिंब है उसका लेंथ लंबाई बतानी है, पैरामीटर, वस्तु की लंबाई कितनी होगी, ये देखो साइड दे रखी है एक मिलीमीटर, तो ये एक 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 चार होगी, है ना, वस्तु की लंबाई हो जाएगी चार। हमें बताना है कि प्रतिबिंब की पैरामीटर, बाहर का जो होता है ना सतह, उसका मान बताना है आपको, है ना। चलिए फिर कैसे करें। अब देखिए यहां पे एक बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट है, समझ लेना, ये नया है, हो सकता है आपने पढ़ा ही ना हो उस चीज को, वो समझना। अब देखिए पहले तो हमारा जो फॉर्मूला होता है, अगर आपने वो पढ़ा है तो one by V plus one by U is equal to one by F, दर्पण सूत्र। यहां दिक्कत जो है वो आप समझिए, दिक्कत क्या है यहाँ पे, यहाँ पे दिक्कत जो है कि भैया साइड जो है बहुत छोटी है, साइड जो है कितनी है, एक मिलीमीटर। अरे एक मिलीमीटर कितना मजाक होता है, बहुत छोटा होता है। दो हाथों को ऐसे मिलाओगे ना तो मिलीमीटर के आसपास होगा, उंगलियों के बीच का गैप जो होगा बहुत छोटा होता है मिलीमीटर्स में। इतनी छोटे ऑब्जेक्ट को रखने के लिए आपको यहां पे इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करना पड़ेगा। इसे करेंगे हम लोग डिफ्रेंशिएट, क्या करेंगे इसका अवकलन, ठीक है, इसका करेंगे बच्चों हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे इसको, है ना। तो डिफ्रेंशिएट कर लेता हूं इसको, है ना, विद रिस्पेक्ट टू कुछ भी कर दो, टाइम से कर दो, है ना, समय के साथ कर दो, विद रिस्पेक्ट टू, है ना, टाइम कर दो, समय के साथ में कर दीजिए। जब करेंगे तो यहां बनेगा माइनस का one upon V square into d V upon d t, तो डी वी कर दिया मैंने, ये बनेगा माइनस का one upon U square into d d U, और यहां बनेगा जीरो, क्योंकि फोकस दूरी क्या होती है वो हमारी इस प्रकार से। अब उसने पूछा क्या है, हमें पूछा है डीवी का मान, तो डीवी का मान क्या बन के आता है बच्चों, डीवी का मान ले जाओगे तो ये बनेगा बच्चों माइनस का we upon you का whole square into d U. देखिए ये समझना, ये मैं डी में क्यों ले गया आपको, क्योंकि डी जो है बहुत छोटा होता है नंबर, स्मॉल, ठीक है, क्योंकि यहां पे मिलीमीटर्स में दे रखा है और मिलीमीटर्स तो स्मॉल होते हैं, इसलिए मैं डी वी में ले गया, डी वी और डी यू. डी यू क्या है, वस्तु की लंबाई, और डी वी क्या है हमारी प्रतिबिंब की लंबाई। सबसे पहला काम करना पड़ेगा मुझे v upon U M निकालना पड़ेगा। देखो एम निकालने के लिए मैं लगाता हूं one by V minus one by U is equal to one by F. तो वन बाई वी माइनस का वन बाई यू है ना, क्योंकि हम जानते हैं माइनस क्यों आएगा, उधर है तो पंद्रह, तो ये आएगा माइनस का पंद्रह, वन अपॉन एफ, एफ कितना दस है, वो भी नेगेटिव का आएगा। तो वन बाई वी की वैल्यू तो ले जाइए वन बाई पंद्रह माइनस का वन अपॉन टेन, तो वन अपॉन वी की जो वैल्यू बनेगी वो कितनी बनेगी आपकी, यहाँ ले लो आप एलसीएम 150, ये जाएगा आपका 10, ये जाएगा आपका 15, ठीक है, तो 5 बनेगा, तो वी का मान बनेगा माइनस का 30, वी का मान माइनस का 30 बन गया, तो एम निकाल लो, है ना, एम क्या होता है बच्चों, we by you, है ना, या we by you निकाल लो, कोई दिक्कत नहीं, सीधा लगा दो इक्वेशन में। तो हमारा इक्वेशन क्या था, dv is equal to था माइनस का, माइनस का उल्टा होता है, ठीक है, v by you का होल स्क्वायर, तो v कितना आपका माइनस का 30 और u कितना आपका, u है आपका 15, माइनस पंद्रह का होल स्क्वायर इंटू हमारा 2 मिलीमीटर है, याद कर लीजिए इस बात को, क्योंकि du का मतलब है छोटी चौड़ाई। तो यहां से dv का मान जो बनेगा आपका करोगे तो कितना बनेगा आपका, देख सकते हैं आप यहां पे बनेगा 15 डबल, तो ये बनेगा आपका कितना, ये बनेगा आपका 2 का स्क्वायर 4 और ये बनेगा 8 मिलीमीटर। तो एक्चुअली आपकी जो प्रतिबिंब बनेगी वो दिखाता हूं मैं क्या बनेगा आपका प्रतिबिंब, ठीक है। प्रतिबिंब बनेगा एक तो पीछे की तरफ, क्योंकि आपको पता है ये कहीं ना कहीं यहां, तो प्रतिबिंब बनेगा बड़ा, ठीक है, और उसकी जो चौड़ाई है वो दे रखा है बच्चों कितनी, 8 मिलीमीटर, आप खुद देखिए, ठीक है ना। तो लेंथ ऑफ the parameter पूछा है आपको, सॉरी 1 मिलीमीटर, सॉरी सॉरी यहाँ एक मिस्टेक कर दिया बच्चों मैंने, यहाँ पे ये 2 मिलीमीटर नहीं है, ये 1 मिलीमीटर है, क्योंकि इसने बोला है साफ साफ 1 मिलीमीटर है, तो ये बनेगा 4 मिलीमीटर, ठीक है। तो आप खुद देखिए, आप यहां पे देखेंगे तो ये हमारा 8 नहीं होगा, ये 4 होगा, ठीक है। तो 4 मिलीमीटर हमारा इस प्रकार से होगा, और 4 मिलीमीटर तो ये भी 4 मिलीमीटर होगा, है ना, और ये भी 4 मिलीमीटर होगा। तो आप वस्तु देखिए ऐसे ही है, एक एक मिलीमीटर की तीन साइड, तो 4 और 4 और 4 ये बनेगा 12, है ना, 4 तीन 12, क्योंकि आप देख सकते हैं v by you, और v हमने सही निकाला है, u सही निकाला है, तो 12 मिलीमीटर जो है आपका पैरामीटर हो जाएगा उसका इस प्रकार से, ठीक है ना। तो ये 4 हो जाएगा, ये 4 हो जाएगा और ये 4 हो जाएगा, पीछे बनना तय है क्योंकि सी और उसके बीच में चल रहा है इसलिए, ठीक है। तो 12 मिलीमीटर जो है आपका उत्तर होगा। 2 मिलीमीटर, देखो उसने पूछा क्या है, अब एक्चुअली इसने प्रतिबिंब की परिमाण परिमाप की लंबाई पूछी है ना, तो परिमाप में तीनों काउंट होंगे, तो 4 4 4 इस प्रकार से, है ना, तो 4 3 12 ये बनेगा आपका।
देख लीजिए आप, है ना। चलिए अगला सवाल देखिए बच्चों, अगला सवाल क्या है समझिए। अगला सवाल और बेहतर, उससे भी बड़ा अच्छा सवाल है। देखिए अब यहां पे हमारे पास क्या है, दो यहां पे दर्पण दे रखे हैं और दोनों दर्पण को हमने इस प्रकार जोड़ दिया। क्या बोला है, find the total magnification after two successive reflection first on M1। पहला लेना है बच्चों M1 से, दूसरा लेना है M2 से, ठीक है। इसको मान लो बच्चों H मान लो, इसकी ऊंचाई को H मान लो। फटाफट देखिए, अगर हम देखें यहाँ पे तो मुझे निकालना क्या पड़ेगा, दोनों से निकालना है। तो पहले मैं इससे निकालूंगा फिर इससे निकालूंगा। ये हमारे क्या है, कॉम्बिनेशन ऑफ मिरर्स का क्वेश्चन है, ठीक है, दर्पण का संयोजन। तो पहले हम बात करते हैं फॉर M1, मैं बात करता हूं फॉर M1। तो हम लगाएंगे वन बाई we, है ना, माइनस, अब उस तरफ है तो ये हमारा नेगेटिव हो जाएगा, माइनस का वन अपॉन थर्टी, देख सकते हैं आप, ठीक है। तो one upon thirty is equal to one upon F, और एफ कितना है उसका ट्वेंटी है, तो माइनस का वन अपॉन ट्वेंटी इस प्रकार से। तो वन अपॉन we की वैल्यू आएगी one upon thirty minus one upon twenty. LCM लोगे सिक्सटी ले लो एलसीएम, तो सिक्सटी लोगे एलसीएम, यहां जाएगा आपका टू, यहां जाएगा आपका थ्री, तो वी की वैल्यू आएगी बच्चों माइनस का सिक्सटी। माइनस सिक्सटी का मतलब जो आपकी प्रतिबिंब बनेगी वो माइनस बन जाएगी, मतलब प्रतिबिंब जो बनेगी आपकी यहाँ पे ये तीस था, देखो समझना इस बात को, तो प्रतिबिंब जो बनेगी आपकी यहाँ पे ये हमारा तीस था, देखिए साठ पे बन रही है, साठ मतलब क्या है, यहां कहीं बनेगी, तो यहां से कितना हो जाएगा वो बीस सेंटीमीटर। तो आपकी जो प्रतिबिंब बनेगी I one बीस सेंटीमीटर, उसकी ऊंचाई निकाल लेता हूं पहले ही। तो ऊंचाई क्या होगा, H I upon H O is equal हो जाएगा माइनस का we by you, magnification आप जानते ही हैं, है ना, is equal to minus का we by you, minus का वी कितना है माइनस सिक्सटी और यू कितना है माइनस थर्टी, इस प्रकार से। तो हाइट ऑफ इमेज बनेगी पहले वाले की एच आई वन, वो कितनी बन जाएगी आपको, है ना, क्योंकि हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है find the total magnification after two succession, है ना, तो ये आपका मैग्निफिकेशन निकालना है आफ्टर टू सक्सेशन, ठीक है। तो ये जो हमारा पहले वाले का मैग्निफिकेशन जो आएगा आपका एम वन, वो दिख रहा है मुझे कितना आ रहा है, वो दिख रहा है आपको यहाँ पे, देखिए क्या हो रहा है आपका, <clears throat> तो ये टू आ रहा है, है ना, माइनस का टू, और हाइट ऑफ इमेज जो आ रही है वो आती है माइनस टू एच आ रही है, एच आई वन. अब मेरी जो प्रथम पहली वाली जो है मेरी यहां पे बन गई प्रतिबिंब, पहली वाली बनी है। अब पहली प्रतिबिंब जो है वस्तु की तरह कार्य करेगी, तो देखो वापस लगाता हूं फॉर एम टू, तो एम टू के लिए बात करते हैं, एम टू के लिए बात करते हैं। तो अब एम टू के लिए बात करोगे तो अगर देखोगे एम टू के लिए बात करोगे तो यहां पे हमने इसको ओरिजिन मान लिया, ये पीछे है तो नेगेटिव तो रहेगा ही, ठीक है, नेगेटिव रहेगा, इसका एफ भी नेगेटिव रहेगा, दोनों नेगेटिव रहेंगे, कोई बात नहीं। तो करते हैं बच्चों वन बाय we है ना, माइनस का वन बाय you और वो बीस है, is equal to one upon F, और एफ कितना है उसका, एफ निकालोगे तो दस दे रखा है आपको, तो एफ है दस, वो भी नेगेटिव का उस तरफ है, देखिए आप एफ जो है उसका वो भी नेगेटिव है, उस तरफ है, तो कोई दिक्कत नहीं है, एफ नेगेटिव ले लिया मैंने। अब लगाओगे तो one by V is equal to बनेगा one upon twenty minus one upon ten, तो यहां सॉल्व करोगे ट्वेंटी आपका एलसीएम आ जाएगा, देख लीजिए यहां जाएगा वन माइनस ये बनेगा टू, तो वी की वैल्यू क्या आ रही है माइनस का ट्वेंटी सेंटीमीटर।
देखना इसको सॉल्व करना है ना, ट्वेंटी गया अपना वन अपॉइंट ट्वेंटी, क्योंकि आप जानते हैं उस तरफ इमेज बनी है, है ना, तो माइनस का ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो आप देख सकते हैं खुद ही हमारा v की वैल्यू क्या बन रही है, माइनस का ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है। तो मैग्निफिकेशन क्या बनेगा आपका m2, वो बनेगा हमारा माइनस का v by you, तो माइनस ट्वेंटी और u भी कितना है आपका, that is twenty, ठीक है, that is twenty, तो ये प्लस का हो जाएगा आपका, देख सकते हैं, है ना, देख सकते हैं आप यहाँ पे आराम से, है ना। और यहां से बनेगा H I upon H O, तो जो एच आई टू होगा और एच ओ क्या है अपना, वो होगा आपका ये रहा टू एच, तो बनेगा टू एच, देख सकते हैं। तो एच आई टू की वैल्यू क्या बनेगी आपकी, टू एच ही बन जाएगी, that is to H समाओ, देख सकते हैं आप, है ना, बिल्कुल, हाँ देख लीजिए इस बात को, बिल्कुल। तो यहां पे आप देख सकते हैं एच आई वन की वैल्यू टू एच आ गई। तो आपको देखिए अब मैग्निफिकेशन निकालनी है पूरे की, तो पूरे की मैग्निफिकेशन क्या होगी बच्चों, हमारा पूरे की मैग्निफिकेशन आप देखेंगे तो क्या बनेगा आपका पूरे का मैग्निफिकेशन। अच्छा, पहले वाली जो इमेज बनी थी वो आपकी यहाँ पे बनी थी, बट उल्टी बनी थी, तो ये भी उल्टी बनेगी, तो यहाँ पे भी एक नेगेटिव रहेगा बच्चों, नेगेटिव रहेगा तो माइनस टू एच। तो आप खुद देखिए मैग्निफिकेशन क्या होता है, अंतिम प्रतिबिंब जो बनी माइनस का टू एच अपॉन एच, तो ये बनेगा हमारे माइनस का टू, ये बनेगा मैग्निफिकेशन को टोटल कुल मैग्निफिकेशन जो बनेगा आपका इट इज माइनस का टू। कैलकुलेशन चेक करना बहुत शानदार देखो क्वेश्चन है, मैंने आपको पहले ही बोला सवाल जब भी ऐसा दिख जाए आपको तो आपको मेहनत पूरी करनी पड़ेगी, क्योंकि दो बार करना पड़ेगा परावर्तन। ये लेंस में सवाल ही बनते हैं इस प्रकार के, दो बार करना पड़ेगा परावर्तन आपको, पहले इससे फिर इससे, और पूरी एक चीज को समझना पड़ेगा आपको, है ना। बिल्कुल उल्टी बनी है यहाँ पे, क्योंकि आप जानते हैं उससे उल्टी बनी है, तो यहां भी उल्टी बनेगी क्योंकि क्या सेम साइड बनती है, इसलिए मैग्निफिकेशन तो फाइनल नेगेटिव ही होना है, ये भी आप जानते हैं। तो हमारे पास क्या है, देखो समझना, पहले जो इमेज बनेगी उल्टी बनी। अब ये जो होता है हमेशा कॉन्वेक्स जो होता है, कॉन्वेक्स की एक फायदा बात है बच्चों, वो हमेशा क्या रखता है, सीधी रखता है इमेज, जैसी हमारी वस्तु है वैसी रखेगा इमेज हमेशा, इसलिए नेगेटिव तो आना ही था मैग्निफिकेशन पूरे उसका, तो इसलिए माइनस टू लिख दिया मैंने, बाकी टू हमारा आ ही गया था। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल बच्चों आ जाइए फटाफट से। अब ये सवाल आसान आसान सवाल है, अब जो क्वेश्चन है ना वो थोड़े आसान है ताकि आप लोग फटाफट से ट्राई कर पाए। ये क्वेश्चन करते हैं बच्चों ट्राई। 160 सेंटीमीटर ऊंचाई का एक व्यक्ति, देखो एक व्यक्ति है बच्चों आपका कितना है, 160 सेंटीमीटर ऊंचाई का व्यक्ति है। ये आप लोग करके बताएंगे मुझे, ये आप लोग कर कर बताएंगे मुझे। अब इजी क्वेश्चन है सारे। चलिए हमारे पास बोल रखा है यहाँ पे सामने खड़ा है, उसकी आंखों के, उसकी आंखें फर्श से 150 मीटर है, उसकी आंखें जो है वो कितनी है, फर्श से 150 मीटर है, सेंटीमीटर है, इस प्रकार से। तो बोल रहा है बच्चों अपनी पूरी प्रतिबिंब देखने के लिए कितनी लंबाई चाहिए बताइए, अपनी पूरी प्रतिबिंब देखने के लिए दर्पण की लंबाई कितनी चाहिए बताइए फटाफट से, दर्पण की लंबाई कितनी चाहिए बताइए फटाफट से।
पूरी देखनी है प्रतिबिंब, उसको अपनी इमेज पूरी देखनी है, दर्पण की लंबाई कितनी चाहिए। तो रट्टाफिकेशन लगा रखा होगा आपने, आपने याद किया होगा। यदि आपको वस्तु पूरी देखनी है तो दर्पण कम से कम आपकी लंबाई का आधा होना चाहिए। कुछ भी उससे फर्क नहीं पड़ता, कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। तो एल का मान जो होता है बच्चों वो होता है एल बाई टू, है ना, व्यक्ति की लंबाई का आधा, बस एच बाई टू बोल दीजिए, एल बाई टू बोल दीजिए, तो लंबाई का आधा या एच बाई टू करो ज्यादा सही रहेगा, है ना, that is H by two. H क्या है? व्यक्ति की ऊंचाई, और व्यक्ति की ऊंचाई देखिए बच्चों 160 बाई दो, ये बनेगा 80। उससे कोई फर्क नहीं पड़ता आपकी आंख कहां पे है, ऊपर है नीचे है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आंसर क्या आएगा आपका 160 मतलब क्या है 80 हो जाएगा, 80 H by two, third option perfect answer. पिचासी नहीं आएगा बच्चों, 80 आएगा। आंख कितना ऊपर है उससे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, आंख की बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, सी आंसर आ जाएगा, याद रखें इसको। अगला क्वेश्चन, अगला सवाल बच्चों आपके सामने आ चुका है, दर्पण का सवाल है, फटाफट देखते हैं, ये भी आसान है, ये भी इजी है। देखिए दो समतल दर्पण एक दूसरे से 60 डिग्री कोण पर झुके हैं, इस प्रकार दे रखा है। किरण M1 पे आ रही है, आपतित हो रही है, निकल रही है, इस प्रकार दे रखा है। चलिए क्या पूछा है आपसे, आपसे पूछा है दर्शाया गया क्षैतिज कोण आई बताना है। आपसे पूछा क्षैतिज कोण आई का मान ज्ञात करना है, तो क्षैतिज कोण आई, आई का मान यहां पे हमें ज्ञात करके बताना है। आप देखिए यहां पे तो ऐसे हो क्या रहा है, ऐसे किरण आई, ठीक है, फिर यह अभिलंब है, फिर यहां से गई, फिर यह अभिलंब है, और फिर यहां चलेगी सीधी स्ट्रेट, ये है बिल्कुल बहुत शानदार। देखिए कैसे करेंगे इसको। अब ये 60 डिग्री दे रखा है बच्चों, 60 डिग्री, और ये भी 60 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि हम जानते हैं समांतर गई ना यार, पैरेलल गई ना, स्ट्रेट पैरेलल समांतर गई है, तो ये देखो 60 डिग्री हो गया। अब ये हो जाएगा 30 डिग्री, क्योंकि आप जानते हैं अभिलंब से पूरा कोण कितना होता है, अभिलंब से पूरा कोण कितना होता है, एंगल, that is 90 degree. तो ये 60 है, 30 हो जाएगा, ये भी 30 हो जाएगा बच्चों, तो ये कितना हो जाएगा आपका 60, ये पूरा होता है 180। अब ये 60, ये 60, तो ये भी कितना है 60, तो ये कितना होगा 30, तो ये भी कितना होगा 30, और यही तो आई है, तो आई की वैल्यू कितनी आ जाएगी 30। एक सिस्टम चलिए, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, 30 डिग्री is the answer. तो आई का मान, आपतित कोण का मान 30 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। बहुत शानदार, बहुत ही शानदार, 30, बहुत ही शानदार, सबको आ गया, बहुत बढ़िया, ठीक है। अगला सवाल, अगला सवाल बच्चों आप लोग करके बताएंगे मुझे, बहुत इजी क्वेश्चन है क्योंकि आसान सवाल है, सबको करना है। नीले रंग के एक वर्णीय प्रकाश का वायु में तरंग दैर्ध्य दे रखा है 420 नैनोमीटर, ठीक है। नीले रंग का कोई है बच्चों, मान लो क्या फर्क पड़ता है, ठीक है। उसका लैम्डा दे रखा है ब्लू का, वो दे रखा है आपको 420 नैनोमीटर, ये दिया है, <clears throat> है ना। चलिए इसका पानी में क्या होगा ये पूछा है, इसका पानी में क्या होगा ये पूछ रहा है आपसे कि पानी में क्या हो जाएगा इसका तरंग दैर्ध्य। तो देखिए बच्चों म्यू के बारे में आप जानते हैं, म्यू क्या होता है, सी बाई we.
<clears throat> और आप जानते हैं ये होता है लैम्डा अपॉन लैम्डा डैश, है ना, तो इसका पानी में निकालना है तो ये लैम्डा डैश निकालना है आपने, तो लैम्डा डैश का मान क्या होगा, हो जाएगा लैम्डा अपॉन म्यू, बस ये कर दो। <clears throat> क्या करोगे, लैम्डा अपॉन म्यू, म्यू पता है आपको, सब दे रखा है, लगा दीजिए, ठीक है। तो लैम्डा का मान कितना है, 420 है, और म्यू का मान कितना है, फोर बाई थ्री है, तो देखो फोर बाई थ्री, तो यहां से उड़ाएंगे तो चार से उड़ेगा आपका 105, इसको तीन गुना कर दीजिए, आंसर आ गया। तो 315 दिख रहा है मुझे, 315 नैनोमीटर। <clears throat> तो ये आपका आंसर है थर्ड ऑप्शन, 315 नैनोमीटर थर्ड ऑप्शन आएगा। अरे फिर समझो कैसे निकालते हैं, ये होता है mu C by V, C तो होता है प्रकाश का होता है, तो प्रकाश का दे रखा है आपको यहाँ पे हवा में, ये हवा में होता है, नीचे वाला जो होता है वो माध्यम में होता है, तो माध्यम का पता है हमें, ये देखो सॉल्व कर दिया, देख लीजिए इस प्रकार से। अगला सवाल बच्चों, <clears throat> अगला सवाल दे रखा है image formed by the convex mirror, focal length दे रखा है 30 centimetre, quarter size of the object, object का क्वार्टर साइज है, मतलब मैग्निफिकेशन दे रखा है आपको वन बाय फोर, ये गिवन है आपको, है ना। और फोकल लेंथ दे रखी है कितनी है आपको, वो दे रखी है बच्चों थर्टी सेंटीमीटर। चलिए इसको हटा देते हैं, ये दे रखा है आपको। क्या निकालना है आपको, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस निकालना है, ठीक है, बिल्कुल हाँ। क्या निकालना है बच्चों आपको, distance of the object from the mirror, object distance निकालना है। तो ये होता क्या है आपको बताइए, माइनस का we by you, ये तो आप जानते ही हैं, माइनस का we by you, ठीक है। तो यहां से देखोगे v की वैल्यू क्या आ जाएगी, वो आ जाएगी माइनस का u by four, है ना, इसको कंफ्यूज मत होना, that is u by four, ठीक है। तो v की वैल्यू आ गई, अब लगा दो इक्वेशन, तो इक्वेशन लगाओगे one by v minus one by u, ठीक है। तो ये आएगा माइनस वन बाई you, क्योंकि you negative होता है, और v हमारा यहाँ पॉजिटिव होगा क्योंकि you negative होगा, तो तो v positive होगा तो v की वैल्यू क्या होगी, one by u by four, देख सकते हैं, सॉरी यहाँ पे f आएगा तो वन बाई एफ, और f positive होता है इसका, ये देखिए ऐसे एक्चुअली फॉर्मूला तो ये होता है, बट u हमारा नेगेटिव होता है हमेशा, वस्तु दूरी हमेशा नेगेटिव होती है, तो u negative कर दो तो v positive हो जाएगा। तो वन बाय we क्या बनेगा, u by four, है ना, ये बनेगा one by u is equal to बनेगा आपका ये फोर you है थर्टी, तो थ्री बाय you की वैल्यू बन जाएगी आपकी वन अपॉन थर्टी, तो यू की वैल्यू बनेगी आपकी नब्बे सेंटीमीटर, तो ninety centimetre is the answer, ये देख सकते हैं आप second option. Basic formula based question है, तो टेंथ वाला सवाल है, इसमें तो क्या करना है आपको, एम दे रखा है, उससे वी और यू में संबंध निकालो, रख दो यहाँ पे, क्योंकि हमारा साइन कन्वेंशन में हम यू को क्या लेते हैं, माइनस ऑफ you, इसलिए you negative हो गया तो ये पॉजिटिव हो गया साइन कन्वेंशन के हिसाब से, है ना। चलो अगला सवाल, अगला सवाल बोला है बच्चों, एक प्रकाश किरण एक माध्यम में चल रही है जिसका वायु के सापेक्ष दे रखा है म्यू हमारा 45, ठीक है, बहुत बढ़िया। एक माध्यम में चल रही है, इसका वायु के सापेक्ष दे रखा है म्यू 45, और है ना अपवर्तनांक, अच्छा सापेक्ष अपवर्तनांक देखा रूट टू, यहां मिस हो गया, या रूट टू भी है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। सतह पर 45 डिग्री बना रही है बच्चों, सतह पर कितना बना रही है, 45 डिग्री बना रही है सतह पर, that is given as 45 degree. और यहां म्यू कितना है, रूट टू, और यहां म्यू कितना है, वन होगा। ये पूछ रहे बताइए क्या होगा। और वैसे आपको पता होगा क्रिटिकल एंगल फॉर्मूला होता है IC sine inverse one by mu, और वन बाय म्यू क्या होगा, वन बाय रूट टू, ठीक है। तो आईसी की वैल्यू क्या हो जाएगी अब बच्चों आपकी, that is equal to sine inverse one upon root two, आएगा 45 डिग्री आ जाएगा। तो एक्चुअली ये कितने पे आ रही है, आईसी पे ही आ रही है, क्रिटिकल एंगल पे ही आ रही है, है ना, बिल्कुल हाँ। तो ये क्रिटिकल एंगल पे ही आ रही है, और क्रिटिकल एंगल पे आ रही है तो ऐसे चली जाएगी बच्चों, मतलब यहां पे पूर्ण आंतरिक परावर्तन होने वाला होगा अगले कोण पर, होगा नहीं अभी होने वाला होगा। तो पहला जो है वो तो वैसे साफ गलत है। दूसरा, किरण का पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो जाएगा, नहीं, नहीं होगा, क्योंकि 45 के बाद होता है, क्रिटिकल एंगल के बाद होता है, ठीक है, हाँ ये बिल्कुल सही बात है। किरण अपवर्तन कोण 90 डिग्री ऐसे चली जाएगी बच्चों, और ये 90 डिग्री हो जाएगा अपवर्तन कोण आपका, ये बिल्कुल बात सही है। तो हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। चलिए बच्चों, हमारा आखिरी सवाल है आपके सामने, आखिरी क्वेश्चन है आज का, फिर हम कल और क्वेश्चन लेके आएंगे इसमें ऑप्टिक्स पर, जो कि बहुत बढ़िया होंगे। इसको सब लोग ट्राई करेंगे, यहाँ पे जितने बच्चे देख रहे हैं सब लोग सही उत्तर दीजिए इसका, क्योंकि शानदार क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, ठीक है, थ्योरी वाला सवाल है, इसलिए आप सब लोग दें आंसर। पढ़ देता हूं मैं एक बार। अपारदर्शी क्वार्ट्ज के दिए गए टुकड़े के लिए अधिकतम अपवर्तनांक होगा, बोल रहा है किसमें से, इन सब में से अधिकतम अपवर्तनांक किसका होगा, ये पूछा आपसे, ठीक है। इंग्लिश में पढ़ लेते हैं। Refractive index of the given piece of the transparent quartz is greater, किसके लिए अधिकतम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा, लिख डालो फटाफट से। बहुत शानदार क्वेश्चन है और बहुत आसान सवाल है, इसलिए सही से लिखना है इस बार आंसर, बहुत सोच समझ के, जल्दीबाजी मत करना, ठीक है। लाल और बैंगनी में कंफ्यूज होते हैं बच्चे, ध्यान से करना, ठीक है। बताइए क्या होगा, सोच समझ के बताइए क्या होगा। ए लाल बोला है, बी बोला है बैंगनी, सी बोला है हरा और डी बोला है पीला। चार हमारे पास ऑप्शन है, ए बी सी डी। पूछा यह है कौन सा बेहतर है। बिल्कुल, क्या शानदार आंसर आ रहे हैं, काफी लोग थर्ड बोल रहे हैं सर, वो थर्ड हरा बोल रहे हैं, वाह वाह वाह। कुछ लोग टू बोल रहे हैं, सेकंड वॉयलेट है ना, बहुत ही शानदार। टू वाले बच्चे बहुत है, वॉयलेट वाले बच्चे बहुत। देखो समझना इस बात का, जिसका आंसर होगा बच्चों पहले तो पता होगा आपको VIBGYOR, V I B G Y O R, है ना। इससे सवाल आते हैं इसको, इस वाले पार्ट से। जब भी आप इधर जाएंगे तो लैम्डा का मान क्या होगा, बढ़ेगा। जब भी आप इधर जाएंगे तो लैम्डा का मान क्या होगा, बढ़ेगा, ये पता है आपको। लाल कलर जो है सबसे अधिक चमकीला होता है, अधिक लैम्डा वाला होता है, ये आपको आइडिया होगा। तो लैम्डा बढ़ता है इस दिशा में जब भी जाते हैं, ठीक है। अब म्यू के लिए बच्चों एक कॉशी की समीकरण होती है, याद, याद करिए, कॉशी इक्वेशन बोलते हैं उसको, Cauchy equation, A plus B upon lambda square, ये कॉशी इक्वेशन होती है, ठीक है। कॉशी इक्वेशन पढ़ी होगी आपने, A plus B upon lambda square. तो म्यू कहीं ना कहीं लैम्डा स्क्वायर के व्युत्क्रमानुपाती है, तो लैम्डा जब बढ़ता है तो म्यू कम होता है बच्चों, याद रखना इस बात को। लैम्डा बढ़ता है म्यू घटता है, तो जब इधर लैम्डा बढ़ रहा है, इस दिशा में लैम्डा बढ़ रहा है, तो म्यू क्या होगा, घटेगा भाई। म्यू क्या होगा, घटेगा बच्चों। कॉशी इक्वेशन, इस पे सवाल आ चुका है, ठीक है, घटेगा म्यू। तो सबसे कम होता है रेड का, सबसे अधिक होता है वॉयलेट का, मतलब बैंगनी क्या है सबसे ज्यादा होगा, तो वॉयलेट जो लाइट है उसका सबसे अधिक हो जाएगा। B option is a perfect answer. अगर कम पूछता तो हमारा क्या होता, कम पूछता तो लाल होता, तो रेड कलर का सबसे कम होता है इस प्रकार से, बिल्कुल। चलिए बहुत शानदार, बहुत बढ़िया। तो बच्चों आज के लिए इतना ही रखेंगे। बहुत शानदार रिस्पॉन्स दिया आपने, बहुत ही शानदार तरीके से। ये समझ लेना, यह बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। जब इधर जाएंगे लैम्डा बढ़ेगा म्यू घटेगा, बिल्कुल सिंपल सा है। चलिए बात बच्चों आज इतना ही रखेंगे, पूरे सारे सवाल कर लिए काफी कॉन्सेप्ट पे। कल और पार्ट टू आएगा इसका, उसको और फॉलो करना आप तरीके से। मिलते हैं अगले सेशन में। ओके बच्चों, बाय बच्चों।